हलो मेरे प्यारे विध्यारतियों, कैसे हैं आप सभी, आप सभी का मैं स्वागत करता हूँ और सभी स्टूडेंट्स फड़ावर से जुड़ जाएं, आप सभी का तहे दिल से स्वागत है और हिली साड़े बारबजे आपके लिए क्लास आती है, और मज़ा आएगा आपको, काफी कुछ सीखने को मिलने वाला है यहाँ पर मेरे साथ जुड़कर, लेक्शन नमर 185 हम कवर कर रहे हैं आज और मेरे साथ मेरे फाउंडेशन बैच में अगर आभी तक आप नहीं जुड़े हैं तो जुड़िए, इंतिजार मत करिए किसी भी चीज़ का क्योंकि आपके लिए बहतर से बहतर चीज़ें और होने वाली है अनकेडमी लर्नरेपर आप जाएंगे, SSC एग्जाम पर आप जाएंगे, GATS अस्किप्शन पर आप जाएंगे 24 महने का आपको बैच लेना है और साहिल 10 एजे कोड लगा देना है अब जैसी साहिल 10 लगाओगे ना तो आपको मेरे साथ में जुड़ना है उसके बाद में आपको अपलाई करके डिसकाउंट आपको मिल जाएगा ठीक है, प्रोसी टूपेबर जाकर आप एमेंड कर सकते हैं और अपने पॉइंट्स को रीडिम कर लेते हैं तो आपको एडिशनल वेनिफिट्स भी मिलने वाले साहिल 10 कोड लगाकर अनकेडमी पर आप किसी भी कैटेगरी में जुड़ते हैं तो भी आपको एडिशनल डिसकाउंट मिलेगा चक्रवर्ती व्याज हमारा सुबह चला था आप उसको कवर कर सकते हैं रात को 8 बज़े हमारी जो क्लासे सोती हैं साड़े 6 बज़े जो होती हैं उन्हें भी आप कवर करिए ठीक है यह फैल गरत लगे भाईसा ऐसा हमें प्रतीत हो रहा है 186 है ना? 185 लग रहा है 186, 185 अरे यह तो पुराना है तुम्भी मतलब है 185 वाली कहां गई 185 वाली कहां गई 1923 वाली कहां पुरा है यह हो जी गी 186 ठीक है 186 हो जाए गया 189 कहां से आ गया यह ठीक है मेरे पास जो है वो ठीक है लेकिन इसमें कुशन्स नहीं है ओके ओके गड़वड हो गयी मेरे स्याथ दूसरी फाइल आगी कोई नहीं दो मिनट का काम है एक मिन में चेक कर लेते हैं है ओके यहो जगे आपका है अभी जँकाम है है उड़पग है गशुट आड़वगघ उड़गई एलबधग है ओके है झाल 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 स्टार्ट करतें चीजों को आप मेरे साथ जूर जाइए फटावट से और यह हमारी क्लासे सो चुकी है आज शाम को साड़े छे बज़े रात को आट बज़े मॉक टेस्ट हो गई यह कोशन था राकेश शक्रवर्थी ब्याच की दर से 5% की रेट पर 2 साल के लिए सावधी 10,000 रुपे का इंवेस्टमेंट करता है तो वे धनराशी कितनी हो जाएगी 5% की बात है याने की 1 बटे 20 याने की 20 से 21 और 20 से 21 आप यह देख सकते हैं कि आप इसको यह मालने या फिर मेरा हिसाब यह कहता है कि या 10,000 है न तो 100 से 105 मालो 100 से 105 मालो तो यह हो गया 10,000 और 110,25 तो 10,000 से 110,25 आपकी राशी हो जाएगी इसी था, सक्सेसिवली आप कर सकते थे ठीक है नेक्स्ट अज्जू कह रहा है सर बड़ा टीवी कभी टीवी फिल्म भी देख लिया करो खाली पढ़ाते रहते हो अज्जू भाई यही है न अज्जू रेस्मोंसिबिल्टी चेंज हो जाती है पहले देखा करते थे भाई यार लेकिन अब जिसे दिन में क्लास रहते हैं तो यह काम नहीं होता और फिर आदमी मतलब यह की फिजीकली ठकता ही है फिजीकली नहीं जैसे टीचिंग ऐसा है कि आप एक भी मिनट के लिए ऐसा नहीं रख सकते क्यार ले भाई जख्की ले ले कोई ऑफिस में थोड़ी बैठे हैं पढ़ाना है और एक्टिव रखना पड़ता है क्योंकि समझाना भी पड़ता है तो अगर मैं देखू तो यह थ्री डाइमेंशनल काम है mentally, physically और emotionally भी आपके साथ जुड़ना पड़ता है तभी आप connect कर पाते हैं तो यह बहुत ज़रूरी है तो इतना आसान नहीं है यह सब चीज़ है एक्स माइनस टू इसका एक फेक्टर है तो क्या करेंगे तो एक्स बराबर दो रखने पर क्योंकि एक्स माइनस टू अगर फेक्टर है तो एक्स बराबर दो रखने पर आपका यह जीरो हो जाना चाहिए ठीक है तो यहाँ पर हम रखेंगे तो दो की पावर चार सोला तिया अर्टालिस माइनस ए प्लस टू है ना तो ए प्लस टू इंटू एट माइनस दो दूनी चार माइनस का चार बराबर शूनने है सब इधर आ जाएगा या इधर लिलो अर्टालिस में से अगर आपके सोला चले गए तो यह ए प्लस टू इंटू एट और यह हो गया 32 बटे आठ चार तो ए प्लस टू बराबर चार है तो ए बराबर आपका हो गया दो तो आ गया अंसर गड़बड़ है नाई आठ चार और चार आठ आठ होगा बैस सोला कहां से आ गया यह चालिस हो जाएगा चालिस बटे आठ पांच तो यह हो जाएगा तीन तीन तो है अब ही कुम गड़बड़ कर दिल सी आंसर होगा इसका अब ठीक आ रहा है न सबका चलिए नेक्स्ट उन्यन कौन ग्यात कीजिए जब पेड़ की उंचाई इतनी हो और पेड़ की छाया इतनी हो आप एना देखके बता सकते हो यह सोला रूट तीन है और यह सोला है आप बताओ क्या होगा जब यहां ऐसा एं दिल्म और मनीश्षा साथ किलो मेटर नौ किलो मेटर की चाल से एक ही जगे से दोड़ना शुरू करती हैं यदि वे एक ही द्षा में चलती है तो सोले क्लोमेटर दूर जाने में कितना समय लगेगा 2 km का अंतर है 1 गंटे में 2 km का अंतर है 16 km के लिए 8 गंटे चलना पड़ेगा संपल आए बहुत सिंपल है आप ये दो देख पा रहे हैं 1 km में 2 गंटे का 1 गंटे में 2 km का फरक आ रहा है 16 km का फरक तब आएगा जब वो 8 गंटे की बाद चलेगी Next पहला कुशन आपके सामने है आपका समय शुरू कर देता हूँ Time's up हो गया 9x दिख रहा है का whole square minus 7 by y का whole square ये क्या है 9x plus 7y तो यहां हो गया सार 9x minus का 7y b next चले इसका इसका answer देना था भैया आपके इसका अंसर आपके आपके बल्लेबाजों द्वारा बनाए गए रन नीचे दिये गए हैं किस बल्लेबाज का उसत बहतर था एवरेज कैसे निकालते हैं आप बताना ज़रा एवरेज साथ आपको दे रखें साथ बल्लेबाजों में बताओ वही क्या हिसाब किताब रहेगा तो हम ये कह सकते हैं कौन सा बल्ले बाज बहतर है बहतर के लिए इन दौनों के एवरेज में आपको देखना है कि बल्ले बाज 1 बहतर है या बल्ले बाज 2 बहतर है और कितना बहतर है ये भी आपको notice करना है तो उसका average निकालते हैं इसका average निकालते हैं तो मैं कहता हूँ देखो यार यह हो गया 60 ठीक है batsman 1 batsman 1 और batsman 2 2 हैं हमारे पास batsman 1 की अगर मैं बात कर रहा हूँ तो देखना ज़रा 51 और 9 60 60 और यह हो गया कितना 90 60 और 90 यह वाले भी मैंने कवर कर लिए 90 और साथ 500 500, 500, 500 और कितना आ रहा है 80 230 233 233 और 235 235 और 24 275 बटे 7 इसी परकार यह कितना आ जाएगा 11 यह आ रहा है 321 बटे 7 यह जीत गया और इसका ओसत कितना है 7, 4, 28 बचे अपने पास 4 और 7, 5, 35 45 पॉइंट कुछ एवरे जा रहा है बैट्समेंट 2 जीता है विद और 7, 45 बटे 9 के साथ में नेक्स्ट देखे 35 बटे पीज़ू जीता है 6, 35 बटे 10, 5 बटे 10, 10, 10, 11 से 5, 25 बटे 10, 11 का बटे 10, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 16, 15, 17, 16, 17, 16, 17.1 नेक्या प्याद्याद्या आर एक्स्ट देखिए क्या है अजहर एक यात्रा दस घंटे में पूरी कर सकता है वह आदी यात्रा 21 किलो मिट्री गंटा की गत् Mick 저희 से तै करता है और बाकी बची हुई यात्रा चौबिस से तो उसकी कुल दूरी कितनी होगी सर तो आदी यात्रा 21 से और उकुल दूरी निकालनी है तो हम यह कह सकते हैं कि दौनों की चालों का गुणनफल और दौनों की चालों का योग और टोटल टाइम पांच दूनी दस पन नाम पेंतालिस तीन अठे चौबिस तीन सते एक्किस सातु वाटू चपन दूनी एक सो बारा लेकिन यह आधी दूरी है तो टोटल हो जाएगी दो सो चौबिस यह आधी दूरी थी प्योंकि आधी है ना इसलिए next झांच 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 घटके रहने मुपन और बीज़ के यह नहूंकि रहूरी दूरी है देखिए एक कैम्प में 180 विध्यारतियों के पास 20 दिन के लिए राशन है यदी राशन 25 दिनों तक चलाना है तो कितने विध्यारतियों को कैम्प छोड़ कर चले जाना चाहिए बात को सुनना 180 विध्यारतियों के लिए 20 दिन का है यदी 25 दिन तक चलाना है तो कितने विध्यारति खा पाएंगे ये देखो पहले आप 36 दूनी 72 इंटू 4 है ना 36 को क्यों ले रहे हो फिर आप 18 ले लो 18 इंटू 2 इंटू 4 145 यानि कि छोड़ कर कितने जाने चाहिए 180 थे ना 36 छोड़ कर चले जाए तभी वो 25 दिन तक खाना चल पाएगा वना नहीं चल पाएगा next next देखिए वैं छोटी से छोटी संख्या जिस्को 15 और 14 की वर्गों के योग में जोड़ा जाना चाहिए ताकि प्रेणाम सुरू प्राप्त संख्या एक पूर्ण वर्ग हो सके मैं छोटी से छोटी संख्या जिसे 15 और 14 के वर्गों के योग में जोड़ा जाना चाहिए तो यह हो जाएगा 225 यह हो जाएगा 116 में और 6 और 5 11 10 और 2 12 और यह हो गया कितना 421 क्या जोड़ा जाना चाहिए I think मैं सोचता हूँ कि 20 जोड़ो 441 बन जाएगा और यह पूर्ण वर्ग भी हो जाएगा ना फिर इसे लिए जोड़ो दो B Next एक आयत का परिमाप आपको 28 दे रखा है अब आयत का परिमाप होता है दो गुणा लंबाई प्लस चौड़ाई बराबर 28 अनि कि लंबाई प्लस चौड़ाई बराबर आपका कितना निकल कर आगया चौड़ाई निकल कर आगया अब यहां एक रेशू दे रखा है कि लंबाई और चौड़ाई का जो अनुपात है वो पांच अनुपात दो है यानि कि यहां जो साथ अनुपात है वही आपका चौड़ाई के बराबर है एक बराबर आपका दो है यानिकि लंबाई आपकी दस होगी और चोड़ाई आपकी चार होगी तो बस दस आगया अंसर कि लंबाई आपको निकालने है नेक्स्ट बहुत ही आसानी से कर सकते हैं आप पीक कहां जा रहा है नो तक यानिकि आपको क्या करना है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो लगा देने एक और यही आपका आंसर होगा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो सी आपका राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट क्या बोला जा रहा है पुराने स्टॉक को समाप्त करने के लिए एक व्यक्तिन ने 3420 रुपे में एक चाय का सैट बेचा जो लागत कीमत से 43 परसेंट कम था इस पर दस परसेंट लाप्राप्ति हे तूँ विक्रता को सैट इतने रुपे अधर ने पांच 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 पा रिक में बेचना चाहिए था बताओ कि क्या करेंगे तो हम यह कहते हैं कि पुराने स्टॉक को समाप्त करने के लिए एक व्यक्तिने 3420 रुपे में एक चाय का सैट बेचा जो लागत कीमत से इतना कम है यानि कि 57 परसेंट पर बेच दिया 3420 रुपे में यह से 100% निकाल रहूं तो मेरे पास निकल कर आ रहा है छे ऐजारुपे में 10% का लाप प्राप्त करना चाहता हूं यानि कि मैं इसको 10% के लाप की प्राप्ति है तुम सेट को कितने अधिक में बेचना चाहिए थीक है तो यानि कि मैं इसको 600 में बेचूं तो कितने अधिक पर बेचना चाहिए इतने अधिक पर अंतर निकाल लो इन दोनों का तो जैसी आप अंतर निकालोगे तो 3180 आपका difference amount हो जाएगा Option number A, 3180 Next बहुत ही अच्छा question है आप यह जानती भी है पहले से ही कि यहाँ A square minus B square आप लगा दोगे तो एक तो A square sin square theta plus cos square theta 1 हो गया और एक बनेगा cos square theta minus sin square theta क्योंकि A plus B into A minus B है यानि कि यह तो हो जाएगा 1 और यह कितना होता है सबको पता है यह होता है cos 2A लिख लो नहीं पता तो formula next देखिए रिटेश है गौरव है और जुगनू है दो अनुपात पांच अनुपात साथ के अनुपात में investment करते हैं निवेश की बापसी के प्रतिशत का अनुपात इतना दे रखा है पांच अनुपात तीन अनुपात दो तो गौरव ने गौरव रिटेश से डेड़ सो जात कीजिये सर काफी इंट्रेस्टिंग कोश्चन है काफी इंट्रेस्टिंग है चीजे समझना और तभी इसका अंसर आप सही रंग से दे पाएंगे है ना अब आपको बोला जा रहा है कि सर ये क्या है पांच तीन दो यह उनका क्या है रिटन investment है तो अल्टिमेटली यहा आपका रिटन investment हो गया अब यहां कह सकते हैं कि गौरव और रितेश का फरक कितना है पांच रेशो और पांच रेशो की वैल्यू डेड़ सो के बराबर एक रेशो की वैल्यू तीस के बराबर तो कुल आये कितनी हो गई 29-39, 49 इंटू 3 1170, option number A 1170, इंटू 3 1170, इंटू 3 देखिए 45 डिग्री और 45 मिनिट का पूरक कौन क्या होगा पूरक कौन वो होता है जिससे की 90 डिग्री बन जाए तो यहां आपको लेना है 55 मिनिट 45 डिग्री याच्छ पच्पन के लिए निए 45 अना ठीक है तो 60 बनाने के लिए 15 लेना पड़ता है 15 मिनिट होगा ना और यह हो जाएगा 45 पंदरा आ रहा है क्या C आंसर होगा क्योंकि यह 60 में चलता है ना मिनिट तो तो यह दिहान रखना Next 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 झाल झाल चलिए क्या करना है भाई एक संख्या के 9 बटे 5 का 35% कितने के बराबर है 2502 के बराबर है तो यहां हमने 7 आ गया और 7 से काटा मैंने साथिया 21 साचिंग 42 नो चोके 36 यानि की X percent बराबर आ रहा है 36 sorry X percent बराबर आ रहा है 4 तो यह आ जाएगा 4 अशो option नमबर B next नेक्स्ट करिए आराम से देखिए जेरेमी अपने पिता से 26 वर्ष छोटा है वर्तमान से 8 साल बाद उसके पिता की उम्र उसके स्वैम की उम्र के दुगने से 2 साल कम होगी जेरेमी की वर्तमान उम्र क्या है यह पूछा गया है तो जेरेमी अपने पिता से 26 साल छोटा है वर्तमान से 8 साल बाद उसके पिता की उम्र उसके स्वैम की उम्र के दुगने से 2 साल कम हो सिंपल ले लो जैरमी को मान लीजिये आप X उसके पिता जी हो जाएंगे 26 साल बड़े वरतमान से आठ साल बाद उसके पिता की उम्र उसके स्वैम की उम्र के दुगने से दो वर्ष कम है यारे की कहानी बिलकुल अच्छी है सुन्दर भी है 36 बरावर X जेरेमी की वरतमान उम्र कितनी हो गई तरही है न उसकी स्वैम की उम्र के दुगने से तो स्वैम की कब्र आठ साल बाद हो सकता है दो साल कम है यही फरफ होगा और क्या देख लेते हैं x प्लस 26 प्लस 8 बराबर 2x प्लस 16 माइनस का 2 अगर ऐसा है तो 2 10 और 10 20 तो x बराबर 20 यह सही है क्या यह ठीक है तो यह कहानी है क्योंकि वर्तमान नहीं बोला तो हमें 8 साल बाद का इसका मानना पड़ेगा नेक्स्ट करिएगा पांसो तेरा ग्यारा सो साथ सास्तो तरासी का मैसेप है क्या है हमेशा मैसेप है के लिए मैंने क्या बताया मिनीमम डिफरेंस यही दोनों दे पाएंगे तो बस वहीं से ही आपको लिंक पता लगेगा कि क्या FCF होगा क्योंकि बड़ा बड़ा होता है तो नहीं पता लगता है तो यह हो गया सर दो और यह हो गया कितना 324 अब 324 है सर अब 324 यहां किस से divisible हो सकता है सोचो आख मैंने गाए यार इसके और टुप्डे करें मैंने तो 18 है इंटू 18 पिर मैंने लिखा 9 दूनी 18 नौ दोनी अठारा अब मुझको एक चीज दिख रही है कि 9 तो आएगा 9 केवल इसी में है D केवल D में है क्योंकि 9 है तो वही exist करेगा SCF वरना और कुछ हो नहीं सकता इसलिए कोई टुकडे नहीं करने आप जो भी minimum difference होना उसी के टुकडे करो और फिर वहीं से पता करो कि कौन सा आपका factor निकल के आ रहा है समय शीमा शुरू मैं बता देता हूँ कि ये आपका division है ये भी आपका division है और ये भी आपका division है और ये भी आपका division है अब करिया आप बाकी आपके plus हैं सारे देखिए मेरे प्यारे विध्यारतियों आराम से करना इस कोशन को है ना जैसा की मैंने का पहले यह ब्रैकेट kicks करिए क्योंकि बात की बातềnमें करेंने। तो पहले ब््रैकेट में जोटा ब्रैकेट करना एंहां तो यह देखू var प्लस नौ बटे 24 इसको आप क्या लिख सकते हूं तीन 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 अठ्थे 24 आट तीया 24 और तीन 27 बटे आठ यहां डिवीजन है और साथ में से दो गया तो पांच तो यहां पहले इसको सॉल्व करेंगे आठ पंजे 40 बटे 27 यह अपना कितना आ रहा है चार आ रहा है तो यह हो जाएगा सर 27 बटे 40 ठीक है तो यह दो यह हो गया अब 80 बटे 27 यह अंसर आ गया आठ से डिवीजन करता है आठ में डिवाइड कर दिए नेक्स्ट ओ बताइए अच्छा कुशन है यह पार्सल फ्रेक्शन कहते हैं इसको देखे जर पार्सल फ्रेक्शन क्या कहलाता है उस पे थोड़ा सा फोकस करिएगा क्योंकि नया कॉंसेट है आप लोगों में से बहुत कम को आता होगा यहाँ x है और यहाँ मैंने इसको x-1 और x-1 बना दिया parser fraction के हिसाब से अगर इसको आप solve कर रहे हो तो यह a हो गया और यह x-1 और b upon x-1 यही बात सही है न अब यहाँ होता है comparison कैसे होता है सर वो देखते हैं चलो आप जब यहाँ इसको ले लोगे ले लोगे तो यहाँ देखो आपको मिलेगा a into x plus 1 plus b into x-1 यही न मिलने वाला है और नीचे जो है denominator कट जाएगा बिल्कुल ठीक है तो यहाँ तक आपने समझ लिया अब इसके बाद जब इसको आप solve करोगे तो मैं यहाँ देख रहा हूँ कि a plus b x का coefficient है और बाकी वो कट गया तो यहाँ a plus b बराबर कितना आ रहा है एक आ रहा है तो आपको ऐसी एक equation देखनी है जहाँ a plus b बराबर एक आ जाए तो केवल option number c बन रहा है जहाँ a plus b बराबर एक होगा तो यह इसको parcel fraction कहते है you have to compare each and everything you have to compare तो आपने यहाँ compare किया कि x की coefficient a plus b आ रहा है तो यहाँ x का coefficient एक है तो आपने a plus b को एक बना दिया क्योंकि यह comparison करना है next हो गया वई यह homework है 17 18 19 और 20 यह चार कोशन आपके homework में है मैंने आपको चकरवर्ती ब्याद सुबह पढ़ाया जाकर जरूर देखें शाम को साड़े 6 बजे टैस्ट जरूर लगाए ठीक है रात को 8 बजे mock test होता है mock test complete होता है आपका पूरा full length ठीक है हाँ चलिए और आपको पता होना चाहिए कि साहिल 10 ऐसे call लगाकर आपको जोड़ना है अच्छे से पढ़ना है बाकी सारी subject आपको मिलेंगी ssc exam पर जाएंगे get subscription पर जाएं 24 महिने का batch लें और साहिल 10 ऐसे call लगा दें अब जैसी साहिल 10 लगाओगे प्रॉसी टू पेपर चले जाना apply कर देना discount आपको मिल जाएगा ask it out feature raise end feature सब कुछ मिलेगा ठीक है यह आप मेरे से connect हो सकते हैं और पढ़ाई कर सकते हैं लाइक करें शेयर करें अभी पांच बजे foundation होगा थाड़े 6 बजे test होगा रात को 8 बजे mock test होगा all the very best take care love you all और हैपी नवरात